Namaskar Dosto, Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम विवेक कुमार, मेरे पास है यहाँ पर रियलमी का ये डिवाइस c35 और आज हम बात करेंगे इसके कुछ इंटरनल फीचर्स या टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में, और मैं आपको बताऊंगा कहाँ से आप कौन सा फीचर्स यूज़ कर पाएंगे। साथ ही इसके अलावा भी अगर आपको कोई फीचर्स चाहिए हो तो आप कमेंट में करके हमें बता सकते हैं। तो दोस्तों हम शुरुआत करते हैं यहाँ पर सबसे पहले सबसे ईजी फीचर से, वो है हमारा यहाँ पर स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट यहाँ पर कैसे लेते हैं c35 में, तो सिंपल है, पावर की और वॉल्यूम डाउन की प्रेस और रिलीज़, तुरंत प्रेस तुरंत रिलीज करेंगे, यहाँ पर स्क्रीनशॉट आपका हो जाएगा। और यहाँ पर थ्री फिंगर से आप स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएंगे क्योंकि यहाँ पर आपको रियलमी का आर एडिशन दिया हुआ है, रियलमी you आई आपको यहाँ पर नहीं है। साथ ही ये है यहाँ पर क्विक पैनल और यहाँ पर थोड़े बहुत फीचर्स आपको मिल जाएंगे। हॉटस्पॉट, नियर बाई शेयर का ऑप्शन है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं डार्क मोड और आपका इंस्टेंट कलर का ऑप्शन आपको यहाँ पर, सॉरी इन्वर्ट कलर का ऑप्शन दिया हुआ है। इन्वर्ट कलर का ऑप्शन जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, यहाँ पर आपके फ़ोन को पूरा नेगेटिव बना देता है। बैटरी पावर सेविंग मोड भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है। और ये एडिट का ऑप्शन है, आप यहाँ से कोई भी फीचर्स अपने मेन नोटिफिकेशन पैनल में ले सक-, ले जा सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, जस्ट लॉन्ग प्रेस कीजिए उसको और वहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए, तो तभी ये वर्क करेंगे। जब तक आप ड्रैग एंड ड्रॉप इनको नहीं करेंगे तब तक ये वर्क नहीं करेंगे। देखिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है। आप देखिए यहाँ पर ये ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया मैंने टॉप पर, अभी यहाँ पर टॉप पर आ गया, अब ये वर्क करेगा। साथ ही ये इन्वर्ट कलर का ऑप्शन भी अब ऊपर ले जाते हैं, ये भी यहाँ पर वर्क करेगा। और ये ले आए हम यहाँ पर फोकस मोड। तो ये इस तरह से यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में अपने आप फीचर्स ऐड कर सकते हैं। देखिए ये तीनों फंक्शन ऊपर आ चुके हैं। ये है फोकस मोड और यहाँ पर टर्न ऑन फोकस मोड जब हम करेंगे तो यहाँ पर शो 45 ऐप जो आप एप्लीकेशन सेलेक्ट कर देंगे यहाँ पर, ये आपके फोकस मोड में शो हो जाएगा। दोस्तों ये हो गया यहाँ पर आपका फोकस मोड। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, ये है आपका इन्वर्ट कलर। आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही मैंने इसको ऑन किया यहाँ पर आपका पूरा फ़ोन नेगेटिव मोड में चला गया है। अब ये नाइट के टाइम पर ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। साथ ही यहाँ पर नाइट लाइट का भी ऑप्शन आपको दिया हुआ है। ये भी आपका जो ब्राइट लाइट होगी फ़ोन की वो सारी डार्क में कन्वर्ट कर देगा। साथ ही यहाँ पर बैटरी भी कम कंज्यूम करेगा। हालांकि बैटरी बैटरी सेवर का ऑप्शन भी यहाँ पर है। फ्लैश सॉरी एयरप्लेन मोड का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। फ्लैश लाइट का भी ऑप्शन है। तो ये देखो कुछ नोटिफिकेशन के पैनल। अब बात करते हैं यहाँ पर इसकी डिस्प्ले सेटिंग की। तो डिस्प्ले सेटिंग में देखिए ब्राइटनेस लेवल यहाँ पर आप देख सकते हैं मैनुअल है, ऑटो, ऑटो भी कर सकते हैं आप। और यहाँ पर डार्क मोड भी आपको दिया हुआ है। डिस्प्ले सेटिंग में ही ऑटो रेजोल्यूशन का ऑप्शन भी है और यहाँ पर ये डिस्प्ले कलर का ऑप्शन भी आपको दिया हुआ है, स्टैंडर्ड, वार्म और कूल। आप देखिए आपको कौन सा कलर ज़्यादा अच्छा लगता है। अब देखिए वॉलपेपर की अगर बात करें यहाँ पर तो इतने सारे वॉलपेपर यहाँ पर लाइव वॉलपेपर इसमें आपको प्री इंस्टॉल दिए हुए हैं जिनको यूज कर सकते हैं आप अपने वॉलपेपर पर लगाने में। हालांकि प्री लोडेड जो आप बॉक्स में डिवाइस निकलेगा उसमें लाइव वॉलपेपर लगा हुआ नहीं आता है, लेकिन प्री लोडेड है। आप अगर यूज करना चाहते हो तो आप यहाँ से इनको अपने होम स्क्रीन पर लगा सकते हैं। साथ ही यहाँ पर बात करें अदर फीचर्स की तो स्क्रीन टाइम आउट का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। फ़ॉन्ट साइज यहाँ से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। डिस्प्ले साइज़ भी आप यहाँ से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। स्क्रीन सेवर का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है और लॉक स्क्रीन का ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। क्योंकि ये आर एडिशन है, यहाँ पर ज़्यादा फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे। अपने रिंगटोन की आवाज़ कम या ज़्यादा करने के लिए आपको सेटिंग में साउंड में जाना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप अपने रिंगटोन की और अपने फ़ोन की और अपने मीडिया की आवाज़ को अपने हिसाब से बैलेंस कर सकते हैं। और यहाँ पर रिंगटोन चेंज करने के लिए आप देख सकते हैं स्क्रीन पर रिंगटोन पर जाएंगे और रिंगटोन यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे और रिंगटोन यहाँ पर आपकी सेव हो जाएगी। कोई अपना मनपसंद गाना सुनने के लिए बॉटम साइड में ऐड का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पर आप देख लेंगे अभी ये फ़ोन खाली है तो यहाँ पर कुछ शो नहीं करा रहा है, लेकिन जब आपके फ़ोन में यहाँ पर सॉन्ग्स होंगे तो यहाँ पर शो करा देगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन को भी चेंज कर सकते हैं। वापस से देख लीजिए, साउंड में जाएंगे और ये ringtone SIM one add ringtone और यहाँ पर आप जाके सेलेक्ट कर लेंगे तो आपके रिंगटोन में शो हो जाएगी और यहीं पर आपको दिखा देगी। आप उसे टैप किए, सेलेक्ट कीजिए और वो आपका पूरा वर्क यहाँ पर करेगी। साथ ही यहाँ पर स्टोरेज, स्टोरेज चेक करने के लिए आपको स्टोरेज में जाना पड़ेगा और यहीं पर आपको स्टोरेज दिख जाएगा। साथ ही स्मार्ट कंट्रोल्स यहाँ पर कुछ दिए हुए हैं, स्मार्ट वेक यानी कि फ़ोन को हाथ में उठाते ही आपकी डिस्प्ले जो है वो ऑन हो जाएगी। और लिफ्ट टू चेक फ़ोन, अब देखिए स्मार्ट मोशन यहाँ पर कुछ है। इजी आंसर यानी कि आप अपने फ़ोन को कान के पास ले जाएंगे आंसर कर देगा। इजी बेल का ऑप्शन भी यहाँ पर दिया हुआ है। और म्यूट इनकमिंग कॉल, अपने फ़ोन को आप पलट दीजिए, आपका फ़ोन साइलेंट हो जाएगा। तो आर एडिशन में भी रियलमी ने काफ़ी सारे फीचर्स आपको दे रखे हैं, ऐसा नहीं बिल्कुल गो एडिशन हो जहाँ पर कोई फीचर्स ही ना मिलते हों। अब देखिए प्राइवेसी में यहाँ पर का ऐसा कोई फीचर्स आपके मतलब का नहीं है, केवल ये ऑटो फिल विद गूगल्स, यहाँ पर आप लॉगिन कर देंगे तो ये होगा आपका जो फेसबुक या जो भी आप आईडी डालेंगे तो उसका पासवर्ड ये सेव कर देगा और फिर वहाँ पर आपको बार बार पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए सिक्योरिटी में फाइंड my device का ऑप्शन है, इससे आप अपना डिवाइस कंट्रोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपनी गूगल आईडी पासवर्ड याद होने चाहिए। साथ ही सिक्योरिटी में ही आप अपने यहाँ पर फ़ोन में फिंगरप्रिंट और फेस लॉक भी लगा सकते हैं। लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ पर चूज़ करेंगे एक format, fingerprint plus pattern, pin या पासवर्ड जो भी आपको करना हो, और यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट और फेस लॉक हम ऐड कर लेंगे।
अब देखिए, आपको अगर अपने डिवाइस में ओटीजी काम नहीं कर रही तो हम जाएंगे सेटिंग में, सिस्टम में और ओटीजी का ऑप्शन, साथ ही रीसेट करने के लिए यहाँ पर सिस्टम में ही रीसेट का ऑप्शन भी है। नेटवर्क सेटिंग रीसेट कर सकते हैं आप, रीसेट ऐप प्रेफरेंस कर सकते हैं यहाँ पर। और आपको अगर अपना पूरा फ़ोन रीसेट करना है तो एरेज और डाटा फैक्ट्री रीसेट पर आप जाएंगे और आपका फ़ोन पूरा रीसेट हो जाएगा। उस कंडीशन में आप एक बात हमेशा याद रखें, पहले अकाउंट में जाकर अपने गूगल अकाउंट को वहाँ से रिमूव कर लें, नहीं तो बाद में वो गूगल अकाउंट का पासवर्ड आपको मांगेगा। साथ ही ये देख सकते हैं आप ओटीजी कनेक्शन का ऑप्शन है, अगर ओटीजी वर्क नहीं कर रहा तो यहाँ से ओटीजी आप चालू कर लीजिए। मल्टी यूजर का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है, आप अपने एक गेस्ट इसमें लॉगिन कर सकते हैं ताकि जब आप उसको अपना फ़ोन दें तो गेस्ट मोड पर करके दे दें, तो उसमें आपका जो पर्सनल डेटा होगा वो शो नहीं कराएगा, वो वही शो कराएगा जो आपके गेस्ट मोड में अवेलेबल होगा। और जो पूरी तरह से पासवर्ड से सिक्योर रहता है, जब तक आप यहाँ से साइन आउट नहीं करेंगे तब तक कोई भी यूज़र बाहर नहीं जा पाएगा इसमें से। तो ये हो गया यहाँ पर गेस्ट मोड, और ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है Realme C35 की। साथ ही ये है यहाँ पर डिजिटल वेलबींग, मैं हमेशा बताता हूँ डिजिटल वेलबींग काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आप, आपके डिवाइस में। आपके फ़ोन का पूरा डेटा यहाँ पर आ जाता है, कौन सा एप्लीकेशन कितनी देर यूज हुआ है, कितनी बार आपका फ़ोन अनलॉक हुआ है और कितने नोटिफिकेशन यहाँ पर आए हुए हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ये एप्लीकेशन चलाए थे, यहाँ पर दिखा रहा है शेयर it, file, सिल क्लेम जो भी है यहाँ पर आपको शो करा रहा है। देखिए ये आ रहे हैं यहाँ पर सारे, और विद टाइम कितने मिनट चलाया है। और इसके अलावा एक और ऑप्शन है, आप यहाँ पर टाइमर सेट कर सकते हैं कि कितनी देर आपको ये फ़ोन सॉरी कितनी देर आपको ये एप्लीकेशन यूज करना है। आप यहाँ पर टाइमर सेट कर दीजिए, उसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर ये आपका जो एप्लीकेशन होगा वो क्लोज हो जाएगा। तो ये है यहाँ पर डिजिटल वेलबींग की खास बात। साथ ही एक्सविल सेटिंग और भी बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। तो ये कुछ मेन फीचर्स थे Realme C35 के जो मैंने आपको बताए। अगर आपको कुछ और फीचर्स चाहिए, कुछ आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट करके यहाँ पर पूछ सकते हैं। अब देखिए ये जो फ़िलहाल मैं आपको बता रहा हूँ इसमें डिस्प्ले में वो आपको कॉन्टैक्ट, न्यू कॉन्टैक्ट सेव करने के बारे में बता रहा हूँ। इस तरह से आप न्यू कॉन्टैक्ट भी सेव कर सकते हैं। तो फीचर्स की एक डिवाइस में कोई कमी नहीं रहती है। अब देखिए यहाँ पर ये सेटिंग्स हैं, यहाँ पर आप इतने सारे ऑप्शन हैं, display option, sound and vibration, block number. अगर आपको कोई नंबर ब्लॉक हो गया है तो यहाँ से आप उसको अनब्लॉक भी कर सकते हैं। साथ ही कॉलर I, caller ID spam का भी ऑप्शन है। तो ये सारे फीचर्स हैं, फीचर्स की कोई कमी नहीं है, फिर से बता रहा हूँ। अगर आपको और भी इसके अलावा कोई फीचर्स समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं, और मेरे को अगर पता होगा तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैं आपको उसका कमेंट में आंसर भी दूंगा। तो दोस्तों ये था हमारा Realme C35 का कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स या फीचर्स एक्सप्लेन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.